हेलो एबरिवन मैं मितुन सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आसा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छी होंगे सेप्टेमबर मन्थ 2023 के जो बहुत ही इंपोर्टेंट कोश्चन है उन्हीं कोश्चन को इसमें सामिल किया गया है इस वीडियो में आपको जो है बहरी बहरी इंपोर्टेंट कोश्चन चांट कर लाया गया जो कि बारबार एक्जाम में पूछे जाने वाले प्रसन है तो चलिए शुरुआत करते हैं very first question के साथ तो देखिए इसमें question क्या पुछा गया है इन में से किसे G20 में 21 सरदसी के रूप में सामिल किया गया है यानि कि उस country का नाम बताना है जो कि 21st member जो है G20 का बन चुका है तो इसका देखिए सही answer है African Union actually India जो है G20 का जो है host country था मेजवान देश था 2023 में और इससे पहले देखिए मैं आपको G20 के बारे में कुछ चीज़ें जो है highlight करके बता देता हूँ देखिए ट्राइका क्या होता है ट्राइका जो है G20 में तीन अलग अलग जो देश होते हैं उन्हें कहा जाता है किसे किसे का जाता है जो current host country है यानि कि जो देश मेजवान है उसे और आने वाले अगला जो country host करेगा G20 को यानि कि next वाले को जो है यहाँ पर सामिल किया जाता है ट्राइका मैं और इससे ठीक पहले जो अभी current में है इससे पहले वाला जो country है previous country है उसे भी इसमें सामिल किया जाता है पहले कौन था इंडोनेसिया हम लोगों से पहले host कर चुका है current अभी हम लोग host कर रहे हैं इसे और next time जो है ब्राजिल इसे host करेगा तो इन तीन country को मिलाया का tribe का बनाया जाता है तो G20 में देखिए 19 देशी है और इसमें जो है एक union है वो क्या है African Union अब इसमें एक और country को सामिल कर लिया गया है actually एक union को सामिल कर लिया है जिसका नाम है African Union अभी भी 19 देसी हैं ठीक है लेकिन यहाँ पे दो union यहाँ पे सामिल हो चुके है यादर रखेगा question घुमा कर पूछा जाता है तो वहाँ पे country's अगर पूछ ले आ जाए तो 19 ही आप आंसर करोगे फिलाल इसका जो right answer है वो हो जाएगा option number A और अफिरकन union की शुरुआत कब की गई तो यादर केगा 9999 में ठीक है मैं कुछ extra current affairs आपको बता देता हूँ ताकि BPSC में जो question पूछा जाए ताकि उसका जो है answer आप सही सही कर पाओ और इसका जो theme था वो क्या था वो मैं लिख देता हूँ आप आप लोग notebook में जरूर लिखेगा pen paper पे रखो आप one earth हिंदी में बताने के जुरत नहीं है इतना तो आपको आता ही होगा one earth one family and one future ठीक है one earth one family and one future ये जो है किया गया था यहाँ पे ठीक है चलिए I hope कि सारी जानकर ये आपको यहाँ से मिल गई होगी चलिए अगले question की और हम लोग बढ़ते हैं और यहाँ से देखो ये जो नरेंद्र मोदी की आप image देख पाओगे अफेरकन यहाँ से हो है union के जो president आयोए थे वो दोनों गले मिलते हैं जब ये इसकी announcement की गई थी यहाँ से जो है G20 की photo आप देख पाओगे अगले सवाल की और हम लोग बढ़ेंगे question number next film and television institute of India जिसे short में क्या कहा जाता है FTI sorry यहाँ double i होना चाहिता यहाँ mistake है FTII ठीक है इसके अध्यक्ष या फिर president किसे elect किया गया है चुना गया है appoint किया गया है तो देखिए appoint किया गया है इसका सही answer हो जागा आर माधवन चीहां आर माधवन 3Date में आपने जो है यह photographer बनने की कोसिस कर रहे थे engineer इनको बना दिया गया था और फाइनली इन्होंने अपने पापा को convince किया था खेर वो मुवी को बाद में रखेंगे फिलाल इसका जो सही जवाब होगा आर माधवन तमिल नाडू से या आते हैं बहुत ही कमाल की यह actor है फिलाल जो है इनको एक और जीके से आप relate करके याद रखेगा इनकी जो पिछले साल मुवी आय थी रोकेटरी उसमें सारू खान ने भी केम्यो किया था और उस मुवी को national award मिला हुआ है याद रखेगा रोकेटरी को national award मिला हुआ है और FTII की जो घोसना है इसकी जो establishment है इसकी अस्थापना दिबस 1960 है ये भी आप जरूर याद रखेगा चलिए अगले सवाल के रोम लोग बढ़ते हैं question number next यहां से देखो सूडी मिसन आदिते 11 ये जो है ये से किस vehicle के दोरा launch किया गया है किस प्रशेपन यान के दोरा छोड़ा गया है इसका नाम आपको बताना है तो देखिए इसका जो सही जवाब होगा वो होगा PSLVC57 क्या हो जाएगा option C इसका सही जवाब होगा कुछ और extra GK हम लोग पढ़ लेते हैं तो देखिए 2 September को September 2 को जो है 37 धवन जो की कहा है आप लोग नीचे कॉमेंट करके बताईएगा वहाँ से इसे जो है छोड़ा गया है हम लोगों ने इसे launch किया है अब यहाँ से देखो आपको मैं एक image दिखाता हूँ ता कि आप चीजों को और अच्छे से L1 इसका नाम क्यों पड़ा क्योंकि यह जो यान है न यहाँ पे आकर मैं इसे color change कर लेता हूँ ता कि आपको दिखे यहाँ पे यह आएगा और sun के बारे में सूरी के बारे में हम लोग research करेंगे और जानकारिया जुटाएंगे सूरी के बारे में ता कि अर्थ life के बारे में चीजों को और हम लोग अच्छे से समझ पाएं तो सही जवाब क्या हो जाएगा option number C अगले सवार की ओर हम लोग बढ़ेंगे सवाल number next जो है आपके सामने यह रहा अगला सवाल यहां से आपको दिख रहा होगा दखिए इस question में चा पूछा गया है इस question में पूछा गया है आपसे कि during cup 2023 23 का जो खिताब है वो किसने जीता है तो इसका सही जवाब देखिए यह होगा मोहन बगान और यह जो है इससे पहले 131 हो चुक है यह 132 वां डूरंड कप था ठीक है और किसे जीता तो यह आपको पता है मोहन बगान है लेकिन question कभी कभी tough question कैसे पूछा जाता है पूछ दिया जाएगा runner-up team कौन थी यानि कि दूसरे नमबर पर उपबेजेता team कौन थी तो इसका जवाब होगा East Bengal याद रखिएगा East Bengal जो है यहाँ पे जीता हुआ है ठीक है और मोहन बगान ने लगाता consecutively 17 बार जो है यह खिताब जीता है और East Bengal को जो है एक zero से final में हाराया था तो यह भी साहद exam में आ जाता हो तो मैंने सारी चीजों को यहाँ पे cover कर दिया है और यहाँ से आप जो है मोहन बगान के जो photos हैं जीतने के बाद यहाँ से आप देखो नवरतन का दर्जा दिया गया है नवरतन वो company होती है जो की government के दोरा जो है उससे चलाया जाता है रन किया जाता है जिसमें 51% से ज़्यादा सरकार की हिंसेदारी होती है ठीक है पूछा गया है RCF का मुख्याले कहां है यह आपको बताना है तो देखिए RCF का मुख्याले आपको मिलेगा मुंबई में और यहां से आप इनकी लोगों को भी देख सकते हो ठीक है यह नॉर्मल प्वेशन था मैंने आपको बताती है अगला सवाल देखो होकी कप यहां पे 5-5 लिखा गया है, सौरी यहां से आप answer सही देख पाओगे 5-S 5-S एसिया कप टुनामेंट जो है किस टीम को इन्डिया ने हराया था इन्डिया ने जीता है यह याद रखना है आपको यह एक GK है यह current effects है एक लेकिन किसको हराया मैंने का ना question जब टब पूछा जाता है अभी मैंने आपको बताया जैसे East Bengal runner-up team था तो यहाँ पे Pakistan runner-up team रखी थी और हम लोगों ने Pakistan को 2-0 से हरा दिया था चलिए अगले सवाल की और हम लोग बढ़ेंगे यहाँ से आप जो इसकी photo भी देख सकते हो इस match की अगले सवाल की हम लोग बढ़ेंगे next question आपके सामने यह रहा हाल में ही एन विलार मती का निधन हो गया इनकी death हो गई है और इनका सम्मंद किस छेतर से था यह किस फिल्ड से जो है related थी तो इनका सही जवाब हो जाएगा scientific research यानि कि बैज्ञानिक अनुसंदान से यह सम्मंदित थी और यह का से आप इनकी photo देखिए यह जो है चंदरियान के जो moon mission है उस में भी सामिल थी चंदरियान जो 3 mission है इसके लिए यह सामिल थी और यह Eastern. और यह तमिल नाडू से आती है तमिल नाडू से और 2015 में तमिल नाडू सरकार के द्वारा इनको अब्धुरी जिल्कलाम के award से भी से मानित किया गया था अगले सवाल की और हम लोग बढ़ेंगे next question देखिए question number 8 Italian Grand Prix 2023 किसने जीता है उस खिलाडी का नाम आपको बताना है सबसे पहले आप इनकी photo यहां से देख लो ताकि आपको जो है एक visual experience मिल पाए तो इसका जो सही जवाब होगा वो क्या होगा यहां से देख लो option number 1 ही इसका सही जवाब हो जाएगा max इन्होंने जो है इस award को जीता है और 10 बार लगातार इन्होंने जो है इस award को ये जीतते आ रहे हैं और हो सबता है कि 2023 इन्होंने जीत लिया है 2024 में भी यह जीत जाएं ठीक है चलिए और अगले सवाल के और हम लोग बढ़ेंगे अगला सवाल आपके सामने यह रहा Moon Kiper किस देश का Moon Mission है चंदरमा Mission जो हम लोगों ने किया था है ना चंदरमा जो हम लोगों ने Moon Mission लाँच किया था कौन कंट्री जो है Moon Sniper launch करने वाली है तो इसका सही जवाब देखिए Japan है जपान हिंदी में बोलते हैं इंगलिस में Japan बोलते हैं और यह जो जपान की जैसे हम लोगों के इंडिया में इश्रो है उसी तरसे जपान में JAXA है यह ठीक है J-A-X-A और जपान की मदद कौन-कौन सी कंट्री करती है यह जो सेटिलाइट वगेरा लाँच करते है जपान तो दो इंस्ट्यूर का नाम आपको याद रखना है पाला है NASA नासा इनकी बहुत मदद करता है और एक और है European Union European Union Space Agency जो है इनकी बहुत मदद करता है किसकी जपान की अगले सवाल की यहां से आप इनकी फोटो देख सकते हो जपान launches moon sniper mission यहां से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो चाकि चीज़े जो है आपके mind में जो है picture का experience और वैसे भी बहुत अच्छा होता है फिलाल हम लोग अगले question की और बढ़ेंगे next question आपके सामने यह रहा देश की पहली solar city कौन सी है और यहां से आपको फोटो देख करना idea लग चुका होगा यहां से आप फोटो देखोगे कौन दिख रहे हैं आपको यहां से सिवराज सिंग चोहान की फोटो दिख रही है हमपी या परियागरा से भी समंदित नहीं है actually सांची इसका सही जवाब है सांची के उस्तू जो है बहुत ही famous है और यह जो है Maury Kalin यानि कि Maury के समय में यह जो है सांची के जो इस दूप है उसका निर्मान कराया गया था यहां से आप इसकी फोटो भी देख सकते हो सोलार सिटी जो है पहली सोलार सिटी बनी है यह और यह कहां पे है सांची में याद रखेगा चलिए अगले सवाल के और मलग बढ़ते हैं next question आपके सामने यह रहा दुनिया की सबसे उची नटराज परतिमा किस राज में इस्तित है ठीक है अस्थापित की गई है आपको बताना है कहां पे अस्थापित की गई है तो देखे नटराज स्टेचु जो है पहले मैं आपको फोटो दिखा देता हूँ और भारत मंडपप में आगे में यह फोटो आपको दिखे की और नटराज को भगवान सीब का ही एक रूप माना जाता है और उसमें कहा गया है कि भगवान सीब जो है लौड सीब है वो क्या है डिस्ट्रॉयर है और क्रियेटर भी है यानि कि यह पृत्वी या फिर यह जीवन का विनासक भी है और संघार कर भी जो इनको कहा जाता है ठीक है चलिए अगले सवाल की और हम लोग बढ़ेंगे अगला सवाल आपके सामने यह रहा अजरबेजान के बाकू में आयोजीत 53rd जो वर्ल्ड चैंपियंशिप 2023 है भारत तालिका में कितने नमबर पे रहा था यह आपको जवाब देना है इसका तो इसका जो सही जवाब है वो है थर्ड नमबर पे इंडिया रहा था और इसकी सुरुवात इसकी सुरुवात वर्ल 6 गॉल्ड मेडल हम लोगोंने यहां पे जीता है और 8 ब्रॉंज जीता है एक भी सिल पर हम लोगोंने जीता नहीं है टोटल 14 जो है हम लोगोंने यहां पे पदग जीता हुआ है ठीक है सारी बातें जो है क्लियर होगी होगी और बहुत सारे जो एथिलीट है हम लोगों के कं फ्रेंच ओलम्पिक जो होने वाला है अगला फ्रांस में ओलम्पिक होगा वहां के लिए क्वालिफाई कर लिया है इस प्रतियोगिता के माध्यम से I hope कि आपको सारी चीज़ें क्रिस्टल क्लियर हो गई होगी इस कोश्चन को लेकर चलिए यहां से जो है इसकी फोटो भी देख सकते हो चोगदा अगस्त से लेकर एक सेप्टेंबर तक इसकी आयोजन की गई थी और 14 मेडल जो हम लोगों ने यहां पर जीता हुआ था अगले सवाल की और हम लोग बढ़ते हैं फायर ओन्दा गंगास जो पुस्तक है किसके दौरा लिखी गए रखिए इंगलिस बुक है लेकिन आप जो है हिंदी में भी से याद रख लीजेगा फायर ओन्दा गंगास यानि की जो बनारस की यहां फोटो देख लो आप ले ब राधिका अयंकर के दौरा जो है किताब में बनारस के डोम जाती के जो वहां पे लासो को जलाते हैं उनके संघर्स की कहानी इसमें बताई गई है उनकी जो बरती दिन जो अलग-अलग समस्या से जूजते हैं उनके बारे में इस किताब में बातें लिखी गई है सही अगले सवाल की और हम लोग बढ़ते हैं question number 14 की और next question आपके सामने ये रहा भारत के पहले AI यानि की artificial intelligence के दोरा संचालित anti-drawn cloud drone system जो है उसका नाम क्या दिया गया है ये आपको बताना है तो देखे इसका सही जवाब है इंदरजाल और ये क्या करता है इंदरजाल जो है defense रक्षा के छेतर में काम करने वाला है और जो अलग-अलग institute है इसकी निगरानी ये करेगा 4000 square meter को जो है ये area को ये cover करेगा और वह होब कि आपको सारी बात हैं यहां से crystal clear होगी होगी यहां से इसकी फोटो भी देख सकते हो इंदरजाल इसका सही जवाब है अगले सवाल के और लोग बढ़ते है one nation one election के लिए जो है किसे अध्यक्ष बनाया गया है इक समीती का गठन किया गया है उसके लिए किसे जो है रामनात को भी दोगा ठीक है और one nation one election का क्या मतलब है कि जैसे लोग सभा का जो चुनाव होता है उसी समय अलग-अलग state का जो है election करा लिया जाए जैसे कि जहारकरंड बंगाल पस्चिम बंगाल हो या फिर पंजाभ हो किरला हो या फिर तमिलाडु हो इन सभी राजियों को का election जो है लोग सभाया निकी परधान मंत्री और आप अपने राजि के मुख्य मंत्री का election जो है एक साथ कर पाऊ गया निकी आप सांसद और विधायक दोनों को एक ही election में चुन सकते हो लेकिन ये दूर की कोड़ी है अभी इस पे काम किया जा रहा है और इसके लिए अलग बताने कि वो किस भारतिये घराने से सम्बंधित थी तो देखे इसका सही जवाब है Gwalia Gmana सिधा सिधा ऑनसर है और ये जो है कौन कौन से चीज़ों को गाती थी तो देखे ख्याल इसमें एक ख्याल और जो टपा है उन चीज़ों को यह काम में यहां पे यलाते थी उन ची फाल के और हम लोग बढ़ते हैं 53rd दादा साहब फाल के एवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है वाहिदा रामान जो कि तमिल नाडू से आती है तमिल नाडू में इनका जन्म हुआ था और उन्होंने अपनी फिल्मी केरियर का सुरुवात जो है वहीं से साउथ मुवी से ही कि इनकी पहली इन्टियन मुवी जो है नहीं इन्टियन मुवी तो साउत वाले को भी इन्टियन मुवी ही कहेंगे लेकिन हिंदी फिल्मों के जो ही सुरुवात हुई थी वह पहली मुवी थी CID और इसमें जो इनके एपोजट थे वो कौन थे आपको पता ही है देवानन औ और इनकी एक इन्होंने साथ में गाइड में भी काम किया और वो बहुत ही पॉपलर थी, आप लोगों को मैं बता दूँ कागज के फूल, यह मुवी बहुत ही पॉपलर थी, और यह मुवी आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा, अगर आप खाली समय में हो तो यह मुवी देख सकते हो, और गुरुदत की वो मुवी थी, फिलाल आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की और यहां से वहिदा रामान की आप फोटो देख सकते हो, और जब यह एक्ट्रेसेस हुआ करती थी, अभी भी एक्ट्रेसेस है, बट उस समय शुरुवाती दुनों की यह फोटो है, और यह अभी करिंटली फोटो इनकी लिग गई है, चलिए आगे बढ़ते हैं, बीशो परियटन दिवस 2023 का थीम क्या है, सबसे पहले बीशो परियटन दिवस मनाया कब जाता है, 22 सेप्टेंबर को, यह जो है 22 सेप्टेंबर को मनाया जाता है, ठीक है, एक बात तो मैंने आपको बता दी, अब देखिए साओधी अरेबिया जो है इसे अभी होस्ट कर रह और साउदिय अरेबिया सिर्फ तेल पे डिपेंडेंट नहीं रहना चाहता है ये टूरिजम के लिए अलग लग चीजों को अपने देश में प्रमोड कर रहा है तो बिसु परियतन दिवस 2023 का थीम क्या है परियतन और हरितनिवेस यानि कि टूरिजम को जो है ग्रीन इनिसिये के द्वारा जो है इन्वेस्टमेंट के द्वारा जो है इसे आगे बढ़ाया जा रहा है सही जवाब क्या होगा option number D अगले सवाल की यहां से देखो 27 सेप्टेंबर आपको दिख रहा होगा sorry मैंने 22 बता दिया sorry for that 27 सेप्टेंबर इसका सही जवाब है जो टूरिजम डे है वो 27 सेप्टेंबर को मनाया जाता है अगले सवाल की और में लोग पढ़ते हैं next question हाल में ही भाभा परमानू अनुसंधान केंदर यानि कि B.A.R.C. का निर्देशक यानि कि डिरेक्टर किसे बनाया गया है तो देखिए इसमें जे एक option है न अजीत मोहंती यह आप नहीं मा रहें wait a minute इसका सही जबाब क्या हो जाएगा option number A इसका सही जबाब है फिलाल दखिए यहां से जो है आप इनकी photo भी देख सकते हो और यहां पे इनके background में आप जो है इनके बाबा जो अनुसंधान केंदर है इसकी logo भी आपको यहां से दिखाई पढ़ रही होगी अगले सवाल आपसे पूछूँगा स्वेत क्रांती का जनक किसे का जाता है नीचे comment करके आप लोग इसका जवाब दीजेगा मैं जानना चाता हूँ कि कितने लोग sincerely जो है चीजों को पढ़ते हैं समझते हैं फिलाल कुछ और चीज़ें आपको additional में बता देता हूँ जो कि exam में प भूख के कारण मर गए थी बहुत सारी दर्दरनाक जो है तस्वीरें आपको देखने को इंटरनेट पे मिल जाएगी मैं यहाँ पे सामिल नहीं करूँगा इसका जो और भी कुछ चीजों को हम लोग देख लेते हैं एम स्वानी नाथन जो है तमिल नाडू से सम्मानित थे चन्नई में इन्होंने आखरी सांस ली थी और इनके बारे में कुछ और चीजें बता देता हूं तब आपको पता चलेगा कि यह कितने ग्रेट प्रसनालिटी थे 1967 में इनको पद्म सिरी से सम्मानित किया गया था पद्म सिरी से सम्मानित किया गया था कब 1967 में 1967 में और फिर 1972 में 1972 में जो है पद्म भूसन दिया गया था इनको क्या दिया गया था पद्म भूसन और 1989 में जो है इनको 1989 में इनको पद्म भी भूसन दे दिया गया था ठीक है और अटल बहरी ये स्वरी जो लाल क्रिशन डवाने है इनको भी पद्म विभोसन से हाल में ही समानित किया गया था एक दो साल पाले ही ठीक है इस बात को भी आप याद रखिएगा साइध ये भी एक्जाम में पूछा जा सकता है एक और बात इनको मैं बता दूँ 1971 में ठीक ह बिसुखाद पुरुसकार भी इनको मिला हुआ है तो मैंने सारे पुरुसकार का नाम आपको बता दिया है एक्जाम के point of view से which is very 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 critical बहुत ही ये important सवाल है बार-बार एक्जाम में ये पूछे जाते हैं इसलिए मैंने आपको ये सारी जानकारी additional में बता दी है और यहां से जो है आप इनकी फोटो देख सकते हो और इनको father of green revolution in India जो है M. Swaminathan को का जाता है इनको हम लोग याद करते हैं thank you बोलते हैं क्योंकि हो सकता है कि हमारे और आपके पूरवज जो है आज जिन्दा है इनी की वज़ा से उस समय अकाल से नहीं मरे क्योंकि इनोंने बहुत मैनत स बहुत दिल लगा कर काम किया और हमारे पूरवजों को जो है बचाया इनोंने चली अगले सवाल के और हम लोग पढ़ते हैं हाल में ही घोसित tiger reserve विरांगना दुरगावती tiger reserve जो है इसको घोसित किया गया है tiger reserve आपको बताना है कि दुरगावती tiger reserve कहां इस्थित है सही जव आपको कहां मिलेगा यही पे और छे tiger reserve के साथ जो है महराष्टा दूसरे निमर पे है और इंडिया में total कितने tiger reserve है तो याद रखेगा 54 tiger reserve आपको मिलेंगे कहां पे इंडिया में ठीक है यहां से आप इसकी photo भी देख सकते हो विरांगना दुरगावती tiger reserve जो है आपको मधि संस्था के साथ है तो देखिए NASA से जो है यह संबंदित है आप लोगों से एक सवाल पूछलू नीचे comment करके आप लोग जवाब बताईएगा NASA का पूरा नाम क्या है और इसका जो hit quarter है मुख्याले है वो कहां पर है और NASA की अस्थापना कब की गई थी ठीक है यहां से आप इसकी फोटो भी देख सकते हो यह देखिए यहां पर जो है एस्ट्रोयट के बारे में भी बताया गया है फोटो में आपको दिख रहा होगा चर्चा में रहा चर्चा में हाल में ही जो है five eyes यानि कि देखिए five eyes जो है एक ऐसा समझ लो आपना अलग-अलग country के अलग-अलग जो है agency होती है जो की जासुसी करती है जैसे के इंडिया का रह हो गया इसी तरह से पाकिस्तान का जो है ISI है अमेरिका का क्या है CIEF है CIE है इसी तरह से अलग-अलग country के अलग-अलग जो है वो agency होती है intelligence भी कहा जाता है उसे तो फिलाल five eyes में कौन-कौन सामिल है तो since यहाँ पर Australia है Australia और New Zealand जो है बहुत ही करीब-करीब देश है और दोनों की जो geopolitics है लगबग-लगबग समान ही है तो दोनों इसमें सामिल है चार मेंने बता दिये पांचमा जो है उसमें कनाड़ा भी सामिल है और हाल में ही जो निजर की हत्या कर दी गई थी उनको किलके अर कर दिया गया था और यह फाइप आइस के द्वारा ही जो यह information share की गई थी कि इंडिया के agency RAW ने इनको खत्म कर दिया है फैर इस पे बहुत सारी controversy अभी देखने को आपको मिलेगी इसका सही जवाब क्या है इसका सही जवाब है भारत भारत इसमें सामिल नहीं है New Zealand Canada America और UK आ मैंने नाम आप लोगों को पहले ही बता दिया था इसमें जो है Australia, New Zealand, UK और USA और Canada भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा अगला सवाल देखिए 20 वा राष्ट्रिये पुस्तक मेला का आयोजन कहां किया गया था जो book fair है यह 20th national book fair कहां पे आयोजित किया गया तो इसका सह रखना बलरामपुल गार्डन में जो है इसकी सुरुवात की गई थी और इसका थीम क्या था थीम था ज्यान कुंड यानि कि यहां पे बहुत सारे लिखक आएंगे वो जो है बात करेंगे अपने पुस्तक के बारे में कि यह लिखने के पहले उनके दिमाग में जेहन में क् देख सकते हो राष्टिये नेशनल बुक फेयर और यहां से देखो बाई सेप्टेंबर से दो अक्टवर तक यह चलेगा और बलरामपुल गार्डन भी आपको यहां से दिख रहा होगा और लखनो भी दिख रहा होगा चलिए अगले सवाल के और मलग बढ़ते हैं हाल में ह राजस्थान के किस सहर में गांधी वाटिका का लोकारपन किया गया है हाल में राजस्थान के किस सहर में गांधी वाटिका का लोकारपन किया गया है तो देखिए इसका सही जवाब है राजस्थान की राजधानी जैपूर में इसका उधगाटन किया गया है अब देखिए इसमें खास बात क्या है गांधी वाटिका के बारे में देखे यहां पे गांधी जी की जो तस्वीरे है ना ये बोलती हुई आपको दिखाई पड़ेगी गांधी जी अपने तस्वीरों के बारे में इनके आवाज में आपको चीजे सुनाई पड़ेगी गंदी जी की तस्विर है यहाँ पर बोलती है और इसे किस टेक्निलोजी के द्वारा बोलाया जाता है तो इसका सही जवाब देखिए होलो टेक्निक के द्वारा जो है यह आपको देखने को मिलता है हो सकता है कि एक्जाम होल टेक्निक के बारे में भी पूछ दिया जाए यहां से आप जो है फोटो भी देख सकते हो ठीक है चलिए अगले सवाल के रूम लोग बढ़ते हैं नेस्ट कोश्चन की ओ कोश्चन नमर 26 देखे क्या पूछा गया इसमें चर्चित चौक प्रियोजना का संबंध किस राज से है चौक जो प्रोजेक्ट है यह किस राज से संबंधित है तो इसका सही जवाब देखो option A होगा 36 गड़ अब देखे 36 गड़ के गवर्मेंट ने कोशिज करी है वर्ल्ड बैंक और इंडियन गवर्मेंट के साथ मिलकर जो स्कूल है उन्हें जो है डेवलप किया जाए यह डेवलप करके स्कूल में क्या करेंगे नए नए बिल्डिंग्स बनाएंगे और किस तरह से रोचकता से बच्चों को पढ़ाया जाए इसके बारे में बात की जाएगी अगले सवाल की और अमलोग बढ़ते हैं यहां से देखो यहां से आपको जो है भुपेस बगेल जो की 36 गड़के CM है इनकी फोटो आपको दिख जाएगा यहां पे देखिए लैब, लाइबरेरी बगएरा क्लासरूम को स्मार्ट बनाये जाएगा आटिफेसिल इंटेलिजेंस की बारे में भी बात करेंगे आगे एक कोशन भी मिलेगा पर्टिकुलरली ठीक है चलिए अगले कोशन की और हम लोग बढ़ते हैं 19th edition का जो Asian Games हुआ था यानि कि रास्ट्री है 19th edition है भारतिय महिला टीम ने कौन सा मेडल जीता है तो उसका सही जबाब देखिए गॉल्ड होगा हम लोग ओने यहाँ पर गॉल्ड जीता है और मेल टीम भी I mean men's टीम भी जो है यहाँ पर गॉल्ड मेडल लाए ऐसी हम लोग कामना करते हैं चलिए अगले सवाल की और मोग बढ़ेंगे यहाँ से देखो फोटो भी आपको मैं दिखा देता हूँ यहाँ से देखिए मैलाओन है यहाँ पर गॉल्ड मेडल जीता हुआ है अगले सवाल की और मोग बढ़ेंगे question number next 28 times world university ranking 2024 में number one पर कौन सी university रही है सबसे अच्छी university का दर्जा किसे दिया गया है तो देखिए यह है अक्सपोर्ट युनिवर्सिटी अक्सपोर्ट युनिवर्सिटी को यह first prize मिला हुआ है और second number पर रही थी Stanford University जो की USA यानि की अमेरिका की university है यहां से आपको फोटो भी दिखाई पड़ रही होगी यहां से देख सकते हैं आप फोटो को चलिए अगले सवाल की और हम लोग बढ़ेंगे question number next यहां से फोटो वगएर आपको दिख जाएगी world leader for peace and security award यानि की सांती और जो सुरक्षा का पुरुसकार है किसे दिया गया है तो देखिए माता अमृता नंद मई देवी को यह एवाड गिया गया है आप फोटो देख लो समझ में आ जाएगा यह social worker है जो की पुरे बिस्व में सांती spirituality यानि की लोगों में सदभाव बढ़े एक दूसरे को सम्मान दें प्यार दें इसके लिए इनको सम्मान यह दिया गया है अगले सवाल की और में लोग बढ़ेंगे चर्चित आपसा का फुल फॉर्म क्या है यह आप से पूछा गया है तो देखो सबसे पले यह जाल लिजिए कि अभी यह चर्चा में क्यो है मनीपूर जल रहा है आपको पता है वहाँ पे बहुत हिंसा हो रही है सरकारे महाँ पे नकाम हो गई है सांतिबाल करने में लोग एक दूसरे को मारने काटने पे उतारू है तो फिलाल 6 महिने के लिए आपसा लगा दी गई है कहाँ पे मनीपूर में ठीक है और इसकी सुरुवात कब की गए थी 1958 में सुरुवात कब हुई है 1958 में सही जवाब आपका होगा आम फोर सेस स्पेशल पावर्स एक्ट आपसन ए आपका क्या होगा सही जवाब हो जाएगा अगले सवाल के और हम लोग बढ़ते है रमन मेकसे से एवाड 2023 के लिए किस भारतिये को परदान किया गया है तो रभी कनन देखिए कहा है आपसन आपसन नमर बी ये आसाम के हैं याद रखेगा इनको जो है Hero for Holistic के लिए आवाड दिया गया है और इनको पदमसरी भी भारत सरकार दे चुकी है और पिछली बार 2019 में एक और भारतिये ने रमन मेकसे से एवाड जीता है जिनका नाम है रवी सकुमार टेलिविजन के वो जो है जेनरलिस्ट है और सरकार की काफी अलोचना ये करते हैं NDTV में ये काम करते थे इन्होंने श्तिफा दे दिया जबसे जो आडाने साब है उन्होंने NDTV को खरीद लिया था इसके बाद इन्होंने श्तिफा दे दिया है इनका नाम क्या है रवी कनन अगर मैं बात करू रमन मेकसे से एवाड की तो फिलिपीन के जो सात्मे राष्टपती थे उनके नाम से ये एवाड दिया जाता है और Asia का इसे Nobel Prize भी कहा जाता है याद रखेगा Asia का Nobel Prize कहा जाता है इंडिया के और से सबसे पहले जीतने वाले जो वेक्तित है जिनोंने रमन मेकसे से एवाड जीता है उनका नाम है बिनोवा भावे चलिए अगले सवाल के और लोग बढ़ेंगे बुदाना अंदोलन से भी जो है बिनोवा भावे सम्मंदी थे यहां से देखिए आपको रवी करन की जो है फोटो दिख जाएगी इनके अलावा कुछ और लोगों को भी समानित किया गया है रवन मेकसे से अवाड से उनका भी नाम आप यहां से देख सकते हो चलिए अगले सवाल की और लोग बढ़ते हैं मिस अर्थ इंडिया 2023 का किताब किसने जीता है ठीक है तो देखिए सीकर की रहने वाली प्रियन सेन ने जो है इसे जीता है ठीक है शिकर की रहने वाली है यह और पहली राजस्थानिया जिन्होंने यह अवाड जीता है अब यह जो है प्रियन सेन इंडिया को रिप्रेजेंट करेगी कहां पे इंटरनेशनल पीजन ब्यूटी में जो कि कहां पे होगा वियतनाम में होगा याद रखेगा वियतनाम में यह किया जाएगा और उसको जो है इंडिया की और से प्रियन सेन यहाँ पे उसे जो है लीड करेगी यहाँ से आप प्रियन सेन की फोटो भी देख सकते हूँ ठीक है चलिए अगली सवाल की और अगला सवाल देखिए आपके सामने यह रहा 69 जो राष्ट्रिय फिल्म पुरुसकार है यानि कि नैसनल एवार्ड है इसकी घोसना की गई है सर्वस्ट अभी नहीं था किसे घोसित किया गया है तो देखिए अलू अर्जुन को यह अवार्ड दिया गया है और यह पहले तेलगू अस्टार है जिनको यह दिया गया है पुस्पा दराइस मुवी आई थी जिसमें इनको जो है उस आधाकारी के लिए इसको इनको जो है नैसनल एवार्ड मिला हुआ है ठीक है पली बात दूसरी बात अभिनेतरी की बात करें तो आलिया भट को जो है यह अवार्ड मिला हुआ है इनके साथ साथ में आलिया भट तो है ही यहाँ पे जो है कृति सैनन उनको भी यह अवार्ड मिला हुआ है कृति सैनन ने जो है मीमी मुवी जिसमें उन्होंने बताया था कि कैसे जो है किराये की कोख वाली स्टोरी को उन्होंने जो है उसको जो है बहुत अच्छे से चितरन किया था इनके लिए जो है इनको एवार्ड मिला हुआ है और सबसे अच्छी मुवी की बात करें तो नर्गिस हसन जयी जो है हाल में ही 207 पुरुषकार जीता है वो किस देश किये तो देखिए जब से अफगानिस्तान में तालिवान का सासन हुआ है यहाँ पे महिलाओं के पढ़ने लिखने नौकरी करने पे रात में आने जाने पे बहुत सारी पावंदी लगा दी गई है इन को ये अवार्ड मिला हुआ यहां से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो चलिए अगले सवाल की और हम लोग बढ़ेंगे किस राजे ने भारत में पहला AI स्कूल लॉंच किया यहां से आप फोटो देख पाऊगे AI एन की Artificial Intelligence स्कूल जो है इसकी जो है सुरुवात कहां की लेकिन Artificial Intelligence के यह जो रोबोट है यह भी जो इनको प्रोग्राम किया जाएगा ट्रेन किया जाएगा कि यह बच्चो को पढ़ा सके अगला सवाल देखो भारतिये रेलवे बोर्ड के अध्यक्षपद पर पहुंचने वाली पर्थम महिला कौन है तो देखिए इनका नाम है जया वर्मा सिना यहांसे आप इनकी फोटो देख लिजे और यह जो है एक साल के लिए जो है भारतिये रेल मैं यहाँ पर निर्देसर का काम करेगी और अगर एक साल के यह कारेकाल की अगर मैं बात करो तो याद रुखिएगा एक साल के बाद इनको रिप्लेच्स कर दिया नाम क्या कर दिया है बदल दिया गया तो इसका नाम है अस्मिता महिला लीग जो है इसे कर दिया गया है option A क्या होगा सही जबाब हो जाएगा अगले सवाल के और हम लोग बढ़ेंगे question number 38 इसके बारे में बात की गई है पुस्तक किसके द्वारा लिखे गई है अगर आप ये drunk यानि की सराव बगया के बारे में सोच रहे हो तो ये बिलकुल गलत है इसका सही जवाब देखिए कभीर होगा कबीर के जो अलग अलग जो दोहे दिये गए है उसके बारे में यहाँ पर बात की गई है चलिए अगले सवाल के रूमलग बढ़ेंगे यहाँ से देख लीजिए और यह क्या काम करेगा यह जो है अलग अलग जो चीजें है वो यहाँ पर एक्स्प्लोर करने का काम यह किया जाएगा इसके दौरा देखिए अगला सवाल दुनिया की पहली BS6 Electrified Flex Fuel Car निर्मित की गई है देखिए यह इतना बड़ा नाम है इसे याद रख लेना अब देखिए इसके बारे में यह क्यों important है तो देखिए यह ethanol यानि की जिसमें petrol 80% होता है और 20% गन्ना जो मक्का का जो है मिसरन करके जो हैसे तयार किया जाता है इथनॉल ठीक है 83 का जो है लक्ष रखा गया जिसमें की हम लोग 80% पैट्रोल रखेंगे और 20% जो है गन्ना जो और मक्का के रसको मिला कर जो है हम लोग केमिकल तयार करेंगे और जिसे पैट्रोलियम और यह कार जो है सबसे पले टोयोटा मोटर्स इंडिया ने लॉंच करी थी यहां से दे सकते हो और आने वाले समय में याद रखना आप कारें जो है इसी परपस पे चलेगी इलेक्ट्रिक कारें चलेगी पैट्रोल वाला कार जो है जल्द ही बंत हो जाएगा फिलाल आगे सवाल की और में बढ़ेंगे इंटरनेशनल ब्लाइंड इंटरनेशनल ब्लाइंड स् ठीक है किसे हराकर इंग्लेंड को हम लोगों ने हराया है question देखे ये भी पूछ लिया जाता है किसे हराया है इंग्लेंड इंग्लेंड runner-up यानि की उप बिजेता team रही थी I hope कि सारी बातें clear हो गई sorry ये इंग्लेंड में आयो जीत हुआ था माप कीजिएगा और जो बिरोधी team थी जिसे हम लोगों ने हराया उसका नाम है Australia हम लोगों ने Australia को हराया था यहाँ पे women's की बात हो रही है महिलाओं की बात हो रही है तो men's team ने क्या क्या था तो देखिए men's team ने runner team की बात करूँगा तो यहाँ भी England team जो है दूसरे नमर पे रही थी England को हम लोगों ने हराया था यहाँ पे ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगे अगली सवाल की और अगला सवाल आपके सामने यह रहा FIBA Basketball World Cup 2023 किसने जीता हुआ है ठीक है यह जो प्रतियोगीता का होजन है यानि कि यह competition का होजन है Philippines, Indonesia और Japan के द्वारा जो है किया गया था तीन host country थी कुल 32 टीमों ने यहाँ पे participate किया था ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ से आप जो है इसकी photo भी देख सकते हो ठीक है यह जो है बने बता दिया जर्मनी है ठीक है आगे बढ़ते हैं अगली सवाल की और भारत ने किस देश में C-295 transport aircraft खरीदे हैं भारत ने किस देश से C-295 जो है transport aircraft खरीदा है तो इसका देखिए सही जवाब होगा स्पेन, हम लोगों ने स्पेन से जो है ये खरीदा है, एक्शली देखिए इसका काम हम लोग क्या करते हैं, एक जगह से दूसरे जगह पे रिमोट एरिया जहां पे लोगों का पहुंचना बहुत मुश्किल होता है, वहां पे हम लोग ट इसमें बनाएगा और जो बांकी के बचे हुए 40 हैं, वो इंडिया में बनाया जाएगा, याद रखेगा, अगले सवाल के और अमलब बढ़ते हैं, यूएस ओपेन 2013 में पुरुस यूगल का खिताब जो है, किसने जीता हुआ है, तो इसका सही जवाब देखिए, और राज चली आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की और, यूएस ओपेन 2023 की महिला एकल का खिताब किसने अपने नाम किया है, तो कोको गॉप और ये इनका पहला ही टूनामेंट था, और ये अमेरिका की है, यूएसे की है, और इन्होंने पहले ही टूनामेंट में अपना परचम लहर गया है, तो इसका सही जवाब दखिए, दिवपान गॉंगली हैं, और टोटल 12 साइंटिस्ट को ये जो है, अलग-अलग छेतरों के बैज्ञानिक को ये दिया गया है, इंडिया में दिये जाना वाला ये अलग-अलग खोज करने वाले लोगों को ये दिया जाता है, टोट गॉंगली जी की फोटो है, इंडिया मेडल इस्ट यूरोप मेगा इकनोमिक कोरिड़ यानि की हम लोग क्या करेंगे न, यहां से ट्रेन बिचाएंगे और यहां से यूरोप में समान हम लोग पहुचाएंगे, यूरोप से समान भी लाएंगे, उसके बाद पोट की मदद ली जाएगी इसमें कौन सामिल नहीं है तो देखिए अफगानिस्तान को हम लोगों ने रूल आउट कर दिया है अफगानिस्तान की जरूरत नहीं है यूरोपियन कंट्री फ्रांक इतली साओधी अरेबिया हो सकता है कि टर्की भी इसमें सामिल हो जा लेकिन एज अपना टर् टुनामेंट किसने जीता है तो देखिए इसका भी जवाब क्या है भारत है भारत ने इसे जीता है अब सवाल ये आता है कि भारत ने किसे हरा कर ये जीता है ये भी सवाल पुछा जाता है एक्जाम में तो बंगलादेश रनर आप टीम रही थी उप विजेता टीम रही थी कौन बंगलादेश और हम लोगों ने 2-0 से जो है इसे हराया है किसे बंगलादेश को और पांचवी बार आई रिपीट पांचवी बार जो है सैप अंडर 16 का ये खिताब हम लोगों ने जीत लिया है कितनी बार पांच भी दभा यहां से जो है सैप अंडर 16 का जो खिताब है यह विनर्स के फोटो हैं चैंपियन्स के फोटो हैं आप यहां से देख सकते हो हाल में ही अजीत निनान का निधन हो गया है वह किस छेतर से समंदित थे यह आपको बताना तो देखिए यह कार्टूनि हाल में ही उस्ताद अली जकी हैदर का निधन हो गया है वो कौन से वाद यंत्र बजाते थे तो यहां से आप फोटो देख लो और आपको आइडिया लग चुका होगा यह बीना बजाते थे और पूछा यह भी जाता है कि कौन से घराने से थे तो याद रखिएगा यह चैपूर घराने से यह सम्मंदित थे फिलाल अगले सवाल की और अमलोग बढ़ेंगे हाल में ही बंगस वैली फेस्टिवल किस राज में सुरू हुआ है तो देखिए आदिवासी संस्क्रिप्ति को बढ़ावा देने के लिए इसकी सुरूआत की गई है और जमू कस्मिर मे जो है यह ऐजन हुआ है जमू कस्मिर के उपराजपाल कौन है मनोज शिना याद रखिएगा यह भी कोईशन बहुत बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है मनोज शिना यहां के क्या है लेटिनेंट गवर्नर है एक्जाम में सवाल पूछा जा सकता है मनोज शिना जो है दिया गया है 2023 का तो देखिए बहुत बहुत इंपोर्टेन्ट है संजे कुमार मिसरा जो की सेना के डॉक्तर है और ये नेत्र आईनि की आई specialist है चिकित्सा के पुरुसकार में जो है एम गोखले पुरुसकार दिया जाता है और डॉक्टर संजे कुमार मिस्रा को ये award मिला हुआ है ठीक है चलिए यहां से आप इनकी फोटो भी देख सकते हैं उनको ये समानित किया गया है आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की हो हिंदी सवाल है 14 सब्टेंबर सवाल ये भी पूछा जाता है कि किस अनुसूची में जो है हिंदी दिवस का वर्नन आपको मिलेगा आठवी अनुसूची में और आठवी अनुसूची में टोटल हिंदी के अलबा 22 भासाएं आपको देखने को मिलेगी ठीक है किस देश की महिला खि खिलाडी है पहली बात दूसरी बात बाबर आजम को बाबर आजम को जो है अगस्त महिने के लिए ICC का प्लियर ऑब दा मंथ चुना गया था ठीक है चली आगे बढ़ते हैं यहां से आरलेंड की यह जो किर्केटर है मेला किर्केटर इनको यहां से आप देख सकते हूँ चर जेगा एक छोटा सो जो स्मॉल प्लांट है जितना ऑक्सिजन वो प्रड्यूस कर सकता है यह टिपिन वॉक्स का जो यह डिवाइस है इतना ऑक्सिजन यह भी प्रड्यूस कर सकता है और यहां से आप इसकी फोटो भी देख सकते हो चली अगले सवाल की और हम लोग बढ़त इसके अलाबा यहां पे आईरन, एलमूनियम, टाइटेनियम का भी जो है आपको जो है अपसेस देखने को मिला है यहां पे इस तात्यू की बात की जा रही है चली अगले सवाल की और हम लोग बढ़ते हैं 200 ओजोन दिवस कब मनाया जाता है 200 ओजोन दिवस जो है कब मनाया अगले क्रीम वगएरा यूज करते हैं कारवन वगएरा सभी यह होता है तो ओजोन से बचने के लिए यह हम लोगों ने काम करा है और यह 16 सेप्टेमर को मनाया जाता है हाल में ही क्रिकेट एसिया कब 2023 का अवार्ड किसन जीता है तो भारत ने प्लेयर अप द टूनामेंट क इसिया कब जीता हुआ है एट टाइम्स और इस बार की जो 2023 की रनर अरप टीम थी वो थी स्रिलंका ठीक है चलिए यहां से जो है इंडिया जो चैंपियन्स है इनकी फोटो आप यहां से देख सकते हो इस्टेश्यू आफ वननेस किस राज में बनाया जा रहा है तो मैं आपको दिखाई देता हूँ तकि आपको चीज़े समझ में आए यह जो है मध्य पर्देश में देखने को आपको मिलेगा कहां पे मध्य पर्देश में और मध्य पर्देश के किस जगह से यह भी सवाल पूछा जा सकता है तो देखिए ओम कारेश्वर जगह से आपको देखने को मिलेगा 108 फीट की मुर्ती नेश्ट कोशन की और हम लोग बढ़ते हैं नेश्ट कोशन आपके सामने यह रहा एसियन गेम्स 2023 में भारतिय दल के ध्वजवाहक कौन थे फ्लैग बेरर कौन थे तो देखिए इसका सई जवाब होगा option number A हर्मन प्रीत कौर और लवलीना बोर गेहन इनके द्वारा जो है और लवलीना जो है यह ओलंपिक मेडल भी ला चुकी है इंडिया के लिए फिलाल अमलोग जो है अगले सवाल के और बढ़ेंगे यहां से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो अगले सवाल के और अमलोग बढ़ेंगे हाल में ही घोसीत भारत का 42वा 200 धरोहर्द अस्तल होईसेल के पवित्र मंदिर किस राजी में इस्तीत है तो देखिए 42वा जो है सबसे पले में 41वा के बारे में बताता हूँ 41द के बारे में सांतिनी के तन रविद नर्ट एगोर का स्थानी निवास है ये और इसके बारे में देखिए कुछ कंट्रोवर्सी भी हुई थी जो कि हमारे ओलम्पिक स्वरी ओलम्पिक नहीं नोवेल प्राइज बीनर अमरित सेन उन्होंने यहां पर दावा बगएरा किया था तो फिलाल इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा 47 जो है वो करनाटका में आपको देखने को मिलेगा और ये काले पत्थर से बना हुआ मंदिर है यहां से आप फोटो देख सकते हो अगले सवाल किरो हम लोग बढ़ते हैं विस्वो गोटमार मेला किस राजे से सम्मंदित है गोटमार मेला के बारे में बात की जा रहे है तो देखिए बड़ा अजीव और अनुठा है ये बिल्कुल स्ट्रेंज है यहां से आप देख पाओगे फोटो देखिए नदी के बीचो बीच में जो है बिल्कुल अगेंस में खड़े हो जाते हैं और यहां से पत्थरों के द्वारा इस जो है जंडे को गिराने की कोसिस की जाती है ठीक है और जिस गाओं के पत्थर के द्वारे जंडा गिराया जाता है वो उसे जो है विनर घोसित कर दिया जाता है तो इसका सई जवाब क्या हो जाएगा मधिपर्देश में ये अनोखी प्रत्योगिता की जाती है हाल में ही ED का कारी-कारी निर्दिसक किसे न्यूक्त किया गया है देखिए ED बहुत ही important है और ED का काम क्या है ये काले धन पे लगाम लगाती है जो इंटरनेशनल हवाला वगेरा का काला धन है इसके उपर जो है काम करती है ट्रांजेक्शन में अगर गरवड़ी आई ED वहाँ पे आएगा उनका नाम है रहुल नवी रहुल नवीन को जो है फिलाल अभी इनका निर्देशक बनाया गया है संजे कुमार मिस्रा इससे पहले थे चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की और अगला सवाल है 128 सम्मीदान संसोदन 2023 किस से सम्मंधित है तो इसका सही जवाब है अपसल नमर A महिला आरक्षन नारी वंदन विल के नाम से भी ये जाना जाता है और इसे जो है लोक सबा राज सबा के दोरा पारित कर दिया गया है जिसमें 33% आरक्षन देने की बात की गई है महिलाओं को ठीक है SCST महिलाओं को इसमें सामिल किया गया और इसे महिलाओं को इसमें सामिल नहीं किया गया है और नए संसद भवन में ये जो है बिल पारित किया गया था नए संसद भवन का ये आप फोटो देख सकते हो अंदर से और अर्जुन मेगवाल के द्वारा यह जो है यहां पे इस बिल को रखा गया था सदन के सामने चलिए आगे बढ़ेंगे डाइमंड लिक 2023 में निरचोपडा ने कौन सा पदक जीता था तो देखिए 2022 में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था लेकिन इस बार इन्होंने जो है स अमरित पुस्कार दिया गया है तो देखिए टोटल 84 लोगों को यह समान दिया गया है आपको जानकर हैराने होगी कि 75 साल से अधिक जो हो जाते हैं उनको यह एवार्ड दिया जाता है 75 यह से मोर्देन वाले को और यहां से आप फोटो देख लो पले राजीब धनकड जो क क्या है यह बहुत ही कठोर होता है और इसका काम कहां से हम लोग लाते हैं तो देखिए लो और जो इस पाथ फैक्टरी है वहां पे इसका इसका इस्तिमाल किया जाता है चाइना नमर वन पे है सबसे जादा चाइना में वेनेडियम मिलता है और यह बहुत ही रेर मेटल है औ आपको गुजरात में ये जो है किया गया है, आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की ओर यहां से आप जो है वेनेडियम की फोटो देख सकते हो, पुराने संसत भवन का नाम क्या बदल कर रख दिया गया है, समीदान सदन क्योंकि पुराने संसत भवन में अब जो है, लोग सभा प्रवन में ने बहुत काम करा था, इनको उससे सम्मानित किया गया है, अब 2023 में इनी सैंटिस्ट के नम पे एक प्रेस्टीजियस एवार्ड दिया जाता है, किस भारती है महिला को ये एवार्ड मिला हुआ है, तो स्वाती नायक इनको ये एवार्ड मिला हुआ है, और वेस्टन लेकी की लेकी का कौन है, और और कौन है, तो देखिए इसका सही जवाब देखिए, क्या होगा, यहां से देख सकते हूआ अप्सर नमरे चेतना मारू, यह एक 11 साल की जो लड़की है, गोपी, उसकी कहानी है, यह बिर्टिस फेमिली में रहने वाली लड़की की क इसका सही जवाब होगा, हुमा कुरेशी, हुमा कुरेशी के दौरा जो है, यह बुक लिखे गई है, यहां से आप देख सकते हो, और यह जो है किताब बहुत फेमिस है, एक्जाम में हो सकता है कि आपके पूछ लिया जाए, जाते जाते फिर से बता दूँ, अगर आपको अक्टूर, नमबर की भी करेंटे फिर चाहिए, तो नीचे कमेंट करके जरूर लिखिएगा, वीडियो यहां तक देख लिए, तो एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए, आने वाले समय में आपको और भी जो है क्लासेश देखने को मिलेगी, और इस वीडियो को ज्